पृथ्वी से भारी क्या है?
माता,
आकाश से ऊँचा कौन है?
पिता,
पवन से भी अधिक तीव्र गति किसकी है?
मन की।
संख्या में तिनकों से अधिक क्या है?
चिंता,
मृत्यु के समीप हुए पुरुष का मित्र कौन है?
दान।
धर्म, यश, स्वर्ग अथवा सुख का मुख्य स्थान क्या है?
धर्म का मुख्य स्थान दक्षता है और यश का मुख्य स्थान दान। स्वर्ग का मुख्य स्थान सत्य है और सुख का मुख्य स्थान शील।
मनुष्य की आत्मा क्या है?
पुत्र,
जगत को किस वस्तु ने ढक रखा है?
अज्ञान ने
आलस्य क्या है?
धर्म न करना आलस है,
सुखी कौन है?
जो ऋणी न हो,
सच्चा स्नान कौन सा है?
जो मन का मैल धो दे।
काजल से भी अधिक काला क्या है?
कलंक,
लोक में श्रेष्ठ धर्म क्या है?
दया श्रेष्ठ धर्म है,
किसको वश में रखने से शोक नहीं होता?
मन को वश में रखने से शोक नहीं होता।
लज्जा क्या है?
ना करने योग्य काम से दूर रहना लज्जा है।
दया क्या है?
सबके सुख की इच्छा करना दया है।
राष्ट्र की मृत्यु का कारण क्या होता है?
अराजकता,
हे राजन, वास्तव में ब्राह्मणत्व का प्रमाण क्या है? कुल, चरित्र, शिक्षा या शास्त्र ज्ञान?
हे यक्ष, कुल, शिक्षा और शास्त्र ज्ञान ब्राह्मणत्व को सिद्ध नहीं करता। ब्राह्मणत्व का प्रमाण तो निस्संदेह चरित्र ही है। अच्छे चरित्र वाला शूद्र उस ब्राह्मण से अच्छा है जो जन्म से तो ब्राह्मण हो और शास्त्रों का ज्ञान रखता हो, परंतु जिसका चरित्र अच्छा ना हो।
धर्म क्या तर्क में है?
नहीं
तो क्या ऋषियों की विचारधारा में है?
नहीं, क्योंकि किसी एक ऋषि की विचारधारा दूसरे से नहीं मिलती, उनमें मतभेद होता है। किसी ऋषि के पास संपूर्ण सत्य नहीं।
तो फिर धर्म का संपूर्ण सत्य कहाँ है?
व्यक्ति के हृदय की गुफा में
और सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है?
सबसे बड़ा आश्चर्य यह है कि हर व्यक्ति ये जानता है कि मृत्यु जीवन का अंतिम सत्य है, फिर भी यही सोचता है कि कदाचित उसके जीवन का अंतिम सत्य मृत्यु नहीं।
भरत श्रेष्ठ, तुमने मेरे सारे प्रश्नों के ठीक उत्तर दिए हैं।